हेलो नमस्कार दोस्तों आज का हमारा टोपिक है बैड इमेज MSBCP140.dll not desire to run on window error status 0xc00000020 इस तरह का error आता है तो इसको कैसे fix करते हैं वो देखेंगे और प्लीज गया यदि आप लोग अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया तो प्लीज चैनल को subscribe करना ना भूले चलिए शुरू करते हैं यदि आपके case में भी इस तरह का error आता है तो इसको fix करने के लिए बहुत सा तरीका है इनमें से आपको कुछ तरीका बताता हूं कैसे आपको fix करन इसके बाद 2015-2022 इस तरह से आप कीज़ेगा इसके बाद यहां पर आपको इंटर कर देने इंटर करते हैं यहां पर आपको क्लिक कर देने क्लिक करते हैं Microsoft का officially website ओपन हो जाएगा ओपन होने के बाद आप यहां पर देखेंगे तो यहां पर आपको score done करने के बाद यहां पर लिखा हुआ दिख जाएगा विजुल स्टूडियो 2015-17-1922 इसके नीच आप देखेंगे तो यहां पर आपको download करने के दिख जाएगा 86 के लिए यहां से 64 bit के लिए यहां से download करने के लिए दिख जाएगा तो आपको क्या करने इन दोनों को आपको download कर लेने इसके लिए यहां पर download कर लेने दोनों को इस तरह से आप download कर लिएगा दा운loot complete होने के बाद आपको क्या करने उस Followānra जहा आपने इसको download किया वहां पर आपको इस तरह से e xe दिख जाएगा तो इस तरह से दोनों e xe download कर लिएगा अब आपको क्या करने इस e इसके बाद आपको apply थे click कर देना है यदि आपके case में यहाँप नहीं दिखते है तो आपको क्या करने है तो आपको क्याकर आपको रैट किलिक करने है इसके बाद यहाँपर आपको दिख जाएगा किलिक करते हैं इस तरह से बिंडॉपन हो जाएगा अम आ लिए यदि आपके केस में भी इस तरह से बिंडॉपन होते हैं तो आपको क्या करना यहां पर यहां पर किलिक करते हैं इस तरह से बिंडॉपन हो जाएगा अब आपको क्या करना यहां पर इसको टिक मा करते हैं इसके 64-bit होगा तो 32-bit और 64-bit दोनों को इंस्टॉल करना है यदि आपके केस में 32-bit है तो आपको क्या करना है रिय स्टार्ट होने के बाद आप चेक कर लिजेगा आपके केस में जो यह पॉलाम मारा था यह पॉलाम फिक्स हो गया होगा मान लिजे अभी भी फॉलाम फिक्स नहीं होता है तो आपको क्या करना है इसके बाद यहाँ पर आपको दिख जाएगा सेटिंग इसके ओपर आपको क्लिक कर देना है किलिक करते हैं इस तरह से विंड ओपन हो जाएगा अब आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको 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 देखेंगे यहां से अनिस्टॉल कर दीजेगा, दोनों को आप यहां से अनिस्टॉल कर दीजेगा, अनिस्टॉल होने के बाद आपको क्या करने, एक बार सिस्टम को आपको रियस्टार्ट कर दीजेगा, रियस्टार्ट होने के बाद आपको क्या करने, फिर से यहां से आपको दोनों को डाउनलोड करने के बाद दुबारा इसको आपको इस्टवल कर लेने। इस्ट लेशन होने के बाद आप चेक कर लेज़ेगा आपके केश वह यह मा रहा था यह पॉल्म हो गया होगा अगर माली प्रूल्म फिक्स नहीं होता है तो आपको क्या 12 यह वाला version भी आपको यहाँ से download करके install कर लेने हैं उसके बाद चेक किजएगा आपके case में problem fixed हो जाएगा अगर फिर भी नहीं होता है तो यह वाला install करके चेक किजएगा तो इस तरह से यहाँ से आपको install कर लेन्हें एक एक करके सभी को इंस्टॉल कर लिजेगा उसके बाद चेक किजेगा आपके केस में जो भी पॉलम आ रहा था वह पॉलम सॉल हो जाएगा और प्लीज गैस चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें थैंक्प्यू